हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. आप सभी का आपके अपने channel one day exam target पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम देखेंगे उत्तर प्रदेश से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों को। यहाँ पर हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कलेक्ट किए हैं उत्तर प्रदेश से रिलेटेड। आप वीडियो देखेंगे आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर हम कितने क्वेश्चन कवर करेंगे, सिक्सटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साठ बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। और उससे पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number one, question number one क्या है? उत्तर प्रदेश में पहली बार उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया गया? तेईस जनवरी 2018, 24 जनवरी 2018, तो 25 जनवरी 2018, 26 जनवरी 2018। तो कौन सा ऑप्शन हमारा सही होता है? एक का हमारा ऑप्शन सही होता है बी, 24 जनवरी 2018 को पहली बार उत्तर प्रदेश दिवस मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो की तरफ चलते हैं। उत्तर प्रदेश टूरिज्म की टैगलाइन क्या है? कौन सी टैगलाइन है? विकल्प आप सभी के सामने है। यूपी नहीं देखा तो इंडिया नहीं देखा, यूपी नहीं देखा तो कुछ भी नहीं देखा, घूमो इंडिया कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर चार, कतरनिया घाट वन्य जीव विहार स्थित है कहाँ पर? गोंडा, बहराइच, पीलीभीत, बलिया। तो ऑप्शन हमारा सही होता है चार का बी, बहराइच में। यहाँ पर दुर्लभ मैदानी जीव पाए जाते हैं, ठीक है, कतरनिया वन, कतरनिया घाट वन्य जीव बिहार में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पाँच, ऑपरेशन ग्रीन का संबंध किससे है? घास के मैदानों के विस्तार से, वन क्षेत्रों के विस्तार से, वन श्रमिकों का जीवन बीमा, उपर्युक्त सभी। तो पांच का हमारा ऑप्शन सही होता है, वन क्षेत्रों के विस्तार से संबंधित है ये, ठीक, और इसका संचालन उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, थारू जनजाति के लोगों को शिक्षा प्रदान करने हेतु उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस स्थान पर एक महाविद्यालय की स्थापना की जा रही है? ऑप्शन सीतापुर, लखीमपुर खीरी, उन्नाव, फैजाबाद। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही होता है B, Lakhimpur Kheri. Most important question, most important question, ठीक है। उत्तर प्रदेश में थारू समूह की एकमात्र जनजाति कौन सी पाई जाती है? थारू ही पाई जाती है, ठीक है। थारू समूह की केवल एकमात्र जनजाति पाई जाती है, कौन सी? थारू। और ये कहाँ पर पाई जाती है? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के तराई भाग में निवास करती है ये जनजाति, थारू जनजाति। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड बनता है, उत्तर प्रदेश में थारू विकास परियोजना कब से शुरू की गई? तो दो अक्टूबर, दो अक्टूबर 1980 से, ठीक है, दो अक्टूबर 1980 से उत्तर प्रदेश में थारू विकास परियोजना शुरू की गई। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात, उत्तर प्रदेश के किस जिले में एक भी जनजाति नहीं है? जालौन, फैजाबाद, ए और बी दोनों कोई नहीं। तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही होता है सी, जालौन और फैजाबाद में कोई भी जनजाति नहीं है। नेक्स्ट है, कंप्यूटर सहायता कंप्यूटर सहायता प्राप्त डिजाइन परियोजना का केंद्र उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो आठ का हमारा ऑप्शन कौन सा सही होता है? कानपुर, बरेली, भदोही, सोनभद्र। तो ऑप्शन सही होता है ए, कानपुर नगर में, ठीक है। तो ऑप्शन सही होता है ए, कानपुर नगर में। क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ चलते हैं। स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है कहाँ पर? गाजियाबाद, सहारनपुर, ललितपुर, जौनपुर। तो नौ का हमारा ऑप्शन कौन सा सही होता है? बी, सहारनपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, उत्तर प्रदेश में इलेक्ट्रॉनिक सिटी की स्थापना की गई है कहाँ पर? बाराबंकी, नोएडा, संभल, इलाहाबाद। तो ऑप्शन हमारा सही होता है बी, नोएडा, ठीक है, नोएडा में। क्लियर है? तो चलिए बी ऑप्शन नोएडा पे लगाइए। और नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव आयोजित किया जाता है किस जिले में? आगरा, झांसी, कानपुर, मथुरा। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही होता है आगरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, उत्तर प्रदेश में मिड डे मील, उत्तर प्रदेश में एम मिड डे मील कार्यक्रम आरंभ किया गया वर्ष उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में, चौरानवे में, पंचानवे में। ऑप्शन हमारा बारह का सही होगा डी, उन्नीस सौ पंचानवे में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातियों की संख्या है थारू, कोंड, गोंड, कोई नहीं। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा सही होता है सी, गोंड समूह, ऑप्शन सही होता है सी। फिर दूसरे नंबर पे है खरवार समूह, खरवार समूह। तीसरे नंबर पे है थारू समूह की जनजातियां, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, एक जनपद एक उत्पाद योजना के तहत गोरखपुर में चिन्हित उत्पाद है ऊनी दरी, कालीन, इत्र, मिट्टी के बर्तन। तो ऑप्शन हमारा सही होता है डी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मिट्टी के बर्तन, टेराकोटा। अब एक जनपद एक उत्पाद योजना के तहत जनपद वाराणसी में चिन्हित उत्पाद कौन सा है? रेशम उत्पाद। क्लियर। अब इसी तरीके से यहाँ पे देखिए, जौनपुर में चिन्हित उत्पाद ऊनी दरी, इलाहाबाद में मूज उत्पाद, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उत्तर प्रदेश में लायन सफारी पार्क कहाँ स्थित है? नोएडा, इटावा, आगरा, बाराबंकी। तो उन्नीस का हमारा ऑप्शन सही होता है बी, इटावा। नेक्स्ट है question number twenty, night safari park कहाँ पर है? ग्रेटर नोएडा। देखिए lion safari park it, sorry Etawah में, नाइट सफारी पार्क कहाँ पे है? ग्रेटर नोएडा में। क्लियर हो गया। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ। राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन आप सभी के साथ, इलाहाबाद, लखनऊ, मथुरा, कानपुर। ऑप्शन हमारा सही होता है बी, लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, उत्तर प्रदेश का पहला हिंदी पत्र कौन सा है? सरदल अखबार, बनारस अखबार, दैनिक जागरण, अमर उजाला। तो ऑप्शन हमारा सही होता है बी, बनारस अखबार। और एक चीज यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, प्रदेश का पहला उर्दू पत्र कौन सा था? सरदल अखबार। ध्यान दीजिएगा, दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल स्मारक है। ताजमहल, आगरा का किला, फतेहपुर सीकरी। ऑप्शन हमारा सही होता है डी सभी। और एक चीज यहाँ पे और ध्यान दे लीजिएगा, 2017 में कुंभ मेला भी शामिल कर लिया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24, जैव प्रौद्योगिकी पार्क स्थित है कन्नौज, मथुरा, गाजियाबाद, लखनऊ। तो ऑप्शन हमारा सही होता है डी लखनऊ में। और 25 की तरफ आ जाते हैं, राष्ट्रीय चीनी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? लखनऊ, कानपुर, इलाहाबाद, आगरा। ऑप्शन हमारा सही होता है बी कानपुर। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26, बटेश्वर मेला कहाँ लगता है? आगरा, अयोध्या, लखनऊ, वाराणसी। तो 26 का हमारा ऑप्शन कौन सा सही होता है? बटेश्वर मेला लगता है आगरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन 27, उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर है। उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक लंबी नहर कौन सी है? शारदा नहर। इसका उद्गम स्थल क्या है? बनबासा, बनबासा, बनबासा ये कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश और नेपाल की सीमा पर स्थित है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 28, Birbal Sahni institute of palaeobotany कहाँ है? कानपुर, झांसी, लखनऊ, इलाहाबाद। ऑप्शन हमारा 28 का सही होता है सी, लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट, राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना की गई थी, यानी कि S C E R T, S C E R T, S C E R T, state council of educational research of and training, state council of educational research and training, इसकी स्थापना कब की गई थी? विकल्प आप सभी के सामने है, उन्नीस सौ इकसठ, बयासी, इक्यासी, नवासी। कौन सा ऑप्शन सही होता है? सी, उन्नीस सौ इक्यासी में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अब चलते हैं थर्टी की तरफ। Most important question, Uttar Pradesh basic Shiksha Parishad की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर। उससे पहले एक चीज़ आप सभी को बता देते, एनसीईआरटी भी साथ में देख लीजिएगा। एनसीईआरटी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इकसठ में हुई है। ठीक है, इस, इसका फुल फॉर्म एनसीईआरटी का national council of educational research and training. Clear है? चलिए अब आगे चलते हैं, जो हमने अभी आपसे सवाल पूछा, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद की स्थापना हुई कब हुई? ऑप्शन हमारा सही होता है यहाँ पर उन्नीस सौ बहत्तर, डी ऑप्शन सही होता है उन्नीस सौ बहत्तर में। एक चीज़ आप सभी को बता देना यहाँ पे जरूरी है कि देखिए, ये कभी मत सोचिएगा कि जो बेसिक शिक्षा परिषद और बेसिक शिक्षा विभाग एक ही चीज़ है, दोनों भिन्न भिन्न चीज़ें हैं। बेसिक शिक्षा विभाग शासन का एक विभाग है और वहीं पर परिषद एक स्वतंत्र संस्था है जो कि राज्य कानून के अंतर्गत गठित हुई है। और यहाँ पर एक बात और डिटेल में थोड़ा सा जान लीजिए, उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद यानी कि बोर्ड का गठन उत्तर प्रदेश basic education act उन्नीस सौ बहत्तर के तहत इसकी स्थापना हुई है। ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर से पूर्व प्राथमिक शिक्षा की ज़िम्मेदारी किसके ऊपर थी? ग्रामीण क्षेत्रों में जिला परिषदों व शहरी क्षेत्रों में नगर पालिकाओं व महापालिकाओं के हाथ में थी, जो कि अपना कार्य सही से नहीं कर पा रहे थे, जिस कारण से प्राथमिक शिक्षा की स्थिति और विद्यालयों की स्थिति क्या थी, बहुत ही बदतर थी। तो इसी कारण से बेसिक एजुकेशन एक्ट उन्नीस सौ बहत्तर के द्वारा राज्य सरकार ने शैक्षिक सत्र, किस शैक्षिक सत्र? उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर से उत्तर प्रदेश की प्राथमिक शिक्षा का नियंत्रण परिषद के माध्यम से अपने हाथों में ले लिया। ठीक है, वहीं पर बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश सरकार शासन का एक विभाग है जो कि बेसिक शिक्षा के संबंध में समस्त कार्य देखता है और उस पर नियंत्रण करता है। ठीक है, चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। परिषद अगर कहा जाए तो परिषद अपने आप में एक स्वतंत्र कानूनी संस्था है, परंतु कई नियमों के द्वारा बेसिक शिक्षा परिषद को बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा नियंत्रित किया जाता है और बेसिक शिक्षा परिषद उन आदेशों निर्देशों को मानने के लिए बाध्य होती है। ठीक है, ये इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, कॉन्सेप्चुअल थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस, भारतीय कला भवन कहाँ स्थित है? इलाहाबाद, अलीगढ़, फिरोजाबाद, सिद्धार्थनगर, वाराणसी। तो ऑप्शन हमारा सही होता है यहाँ पर ई वाला वाराणसी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ चलते हैं। Indian Institute of Handloom Technology कहाँ पर स्थित है? वाराणसी, आगरा, जौनपुर, गोरखपुर। तो बत्तीस का हमारा ऑप्शन सही होता है A Varanasi. Question number thirty three की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, प्रदेश को कितने जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है? उत्तर प्रदेश को कितने जलवायु प्रदेशों में बांटा गया? छः, सात, आठ, नौ। ऑप्शन हमारा सही होता है यहाँ पे डी नौ। अब जब थर्टी फोर, गोविंद बल्लभ पंत सागर परियोजना कहाँ स्थित है? सोनभद्र, सहारनपुर, झांसी, ललितपुर। तो थर्टी फोर का हमारा ऑप्शन सही होता है सोनभद्र, पिपरी में स्थित है सोनभद्र जिले में। नेक्स्ट है थर्टी फाइव, उत्तर प्रदेश में हीरा किस जिले से प्राप्त होता है? बांदा, मिर्जापुर, झांसी, हमीरपुर। देखिए आपको बहुत जगह मिलेगा बांदा, बांदा में मिलता है, लेकिन उत्तर प्रदेश के जंगल क्षेत्र मिर्जापुर में भी हीरे की खोज की गई है। तो यानी कि अगर ऑप्शन दोनों एक साथ आ रहा है तो बांदा और मिर्जापुर दोनों सही होगा। ठीक है, उत्तर प्रदेश में हीरा किस जिले से प्राप्त होता है? तो दोनों जिला इसमें शामिल किया गया है, बांदा और मिर्जापुर दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ चलते हैं। प्रयाग का नाम इलाहाबाद किसने रखा था? इल्तुतमिश, अकबर, सिकंदर, कोई नहीं। तो ऑप्शन थर्टी सिक्स का हमारा ऑप्शन सही होता है B Akbar. Question number thirty seven, Uttar Pradesh में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र है? बलिया, बरेली, उन्नाव, बुलंदशहर। ऑप्शन हमारा सही होता है B Bareilly. Question number thirty eight, Uttar Pradesh में उर्दू को द्वितीय राजभाषा के रूप में कब घोषित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उन्नीस सौ अस्सी, इक्यासी, नवासी, निन्यानवे। ऑप्शन हमारा सही होता है नाइनटीन एट्टी नाइन के नाइनटीन एट्टी नाइन को।
क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल थी सरोजनी नायडू, सुचेता कृपलानी, इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी। तो ऑप्शन हमारा सही होता है A Sarojini Naidu. Question number forty, Uttar Pradesh के सर्वाधिक जिलों को स्पर्श करने वाला राज्य कौन सा है? झारखंड, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। ऑप्शन हमारा सही होता है सी मध्य प्रदेश। शाकंभरी देवी मेले का आयोजन किया जाता है कहाँ पर? बलिया, बाराबंकी, सहारनपुर, गोरखपुर। तो ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? फोर्टी वन का हमारा ऑप्शन सही होता है सी सहारनपुर। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में आलू का अनुसंधान केंद्र किस जिले में स्थित है? नोएडा, मेरठ, रामपुर, सोनभद्र। ऑप्शन हमारा सही होता है बी मेरठ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, 2011 की जनगणना में उत्तर प्रदेश की उच्चतम साक्षरता दर वाला जिला है अंबेडकर नगर, सिद्धार्थ नगर, गौतम बुद्ध नगर, आगरा। तो 43 का हमारा ऑप्शन सही होता है सी गौतम बुद्ध नगर। ठीक है, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44 की तरफ। उत्तर प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे न्यायमूर्ति विश्वम्भर दयाल, दीनदयाल, ए और बी दोनों कोई नहीं। तो ऑप्शन हमारा सही होता है ए न्यायमूर्ति विश्वम्भर दयाल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 45, राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र स्थित है सोनभद्र, गाजियाबाद, रामपुर, सुल्तानपुर। ऑप्शन हमारा सही होता है B Ghaziabad. Question number 46, Uttar Pradesh में सॉफ्टवेयर तथा बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र कहाँ स्थित है? गाजियाबाद, नोएडा, वैशाली, लखनऊ। ऑप्शन हमारा सही होता है बी नोएडा। 47, उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्र में सर्वाधिक वर्षा होती है कहाँ पर? गोरखपुर में, मथुरा, मुजफ्फरनगर, बांदा। आपको एस सी आर टी पढ़ा रहे तभी हमने बताया था। ऑप्शन हमारा सही होता है गोरखपुर। और इसी के साथ ये देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के मैदानी क्षेत्र में सबसे कम वर्षा कहाँ पर होती है, न्यूनतम वर्षा कहाँ पर होती है? तो बी होगा मथुरा, अगर न्यूनतम पूछा जाता है। हालांकि इस सवाल का जवाब है ए गोरखपुर। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48, उत्तर प्रदेश का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? कानपुर, लखनऊ, फिरोजाबाद, वाराणसी। तो 48 का हमारा ऑप्शन सही होता है ए कानपुर। 49, उत्तर प्रदेश में संतरे एवं लीची का प्रमुख उत्पादक जिला कौन सा? मथुरा, सहारनपुर, सीतापुर, एटा। तो 49 का हमारा ऑप्शन कौन सा सही होता है? ऑप्शन हमारा सही होता है बी सहारनपुर। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत प्रतिवर्ष प्रसिद्ध सूफी संत हाजी वारिस अली शाह की मजार पर मेला लगता है कहाँ? देवा शरीफ।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 51, परफ्यूम पार्क स्थित है कहाँ पर? सारनाथ, कन्नौज, आगरा, कानपुर। ऑप्शन हमारा सही होता है बी, कन्नौज में। क्वेश्चन नंबर 52, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला है। सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला है बागपत, सोनभद्र, कन्नौज, एटा। ऑप्शन हमारा सही होता है, ऑप्शन हमारा सही होता है यहाँ पर बी, सोनभद्र। एक चीज और ध्यान दे लीजिएगा यहीं पर, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशतता वाला जिला भी कौन सा है? सोनभद्र। ध्यान दीजिएगा हमारे सेंटेंस पे। और एक चीज, सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? बागपत। ठीक है, क्लियर हो गया। आगे चलते हैं। Question number 53, most important question सभी हैं। जनसंख्या दो हज़ार, सॉरी, जनगणना 2011 के आंकड़ों के अनुसार उत्तर प्रदेश में जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर कितने प्रतिशत रही? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? बी, बीस दशमलव दो प्रतिशत। दो हज़ार एक से लेकर के दो हज़ार एक से लेकर के 2011 तक में दशकीय वृद्धि दर कितनी रही है? कितनी रही? बीस दशमलव दो प्रतिशत और वार्षिक एक दशमलव आठ पाँच प्रतिशत। उत्तर प्रदेश की बात हो रही है। ठीक है, क्लियर हो गया। दशकीय वृद्धि दर थी बीस दशमलव दो प्रतिशत और वार्षिक वृद्धि दर थी एक दशमलव आठ पाँच प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 54, कुंभ 2019 के लोगों में क्या लिखा है? सर्वप्रदः कुंभ, सर्वसिद्धि प्रथा। ऑप्शन हमारा सही होता है सी, सर्वसिद्धि प्रदह कुंभ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 55, कुंभ 2019 की टैगलाइन है चलो कुंभ जाओ कुंभ। ऑप्शन हमारा सही होता है सी, ठीक, चलो कुंभ चलो, चलो कुंभ चलो। ठीक है, चलो कुंभ चलो, चलो कुंभ चलो। तो चलिए सब लोग कुंभ जाइएगा, नहाइए वहाइएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 56 की तरफ चलते हैं। उत्तर प्रदेश में स्वच्छ भारत मिशन का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? प्रियंका चोपड़ा, अक्षय कुमार, साक्षी मलिक, भूमि पेडनेकर। ऑप्शन हमारा सही होता है बी, अक्षय कुमार। नेक्स्ट है मार्चिंग विद अ मिलियन। यहाँ पे देखिए, marching with a billion analysing Narendra Modi's government at mid term पुस्तक के लेखक हैं। ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? ऑप्शन हमारा सही होता है बी, उदय माहुरकर। इस बुक को इंग्लिश में देखिए इस तरीके से है, मार्चिंग, ये यहाँ पे देखिए marching, marching with a billion, billion, फिर, फिर आगे देखिए analysing, analysing Narendra Modi's apostrophe S, फिर फिर उसके बाद यहाँ पे आप फिर से देखिए स्पेस मिल गया फिर से, government at at mid term, अब याद हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस पुस्तक के लेखक हैं उदय माहुरकर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चौसठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वाधिक फिल्म अनुकूलन राज्य का पुरस्कार किसे मिला है? ऑप्शन हमारा सही होता है यहाँ पे बी, उत्तर प्रदेश को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59 की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 59 की तरफ आ जाते हैं। 59, 59 है, एक मिनट। समय डिजिधन मेला का आयोजन कहाँ किया गया? इंदिरा गांधी, ऑप्शन हमारा सही होता है ए, इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान लखनऊ में किया गया, ठीक है, ऑप्शन ए सही होता है। क्वेश्चन नंबर 60 की तरफ आ जाते हैं। किस जनजाति के लोग दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाते हैं? बुक्सा, जौनसारी, महिगिरी, महिगीर, थारू। कौन सा ऑप्शन हमारा सही होता है? डी, थारू। नेक्स्ट आज के सवाल की तरफ आ जाते हैं। आज का सवाल आप सभी के लिए, उत्तर प्रदेश में पहली बार उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया गया? अगर आप लोगों ने क्विज अच्छे से अटेम्प्ट की होगी तो आराम से इसका जवाब आप लोग दे पाएंगे। तो फटाफट से फ्रेंड्स आप सभी लोग आ जाइए कमेंट बॉक्स के नीचे, कमेंट बॉक्स में आप लोग रिप्लाई करके बताइएगा कि कौन सा ऑप्शन हमारा होता है सही। और ये रहे आपके पूरे 60 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसमें से एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा। और आप लोग अच्छे से तैयारी करते रहिए, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता जरूर मिलेगी। और हमेशा की तरह आप अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। मिलते हैं फिर, तब तक के लिए good bye and take care, thank you so much. और हाँ, अब दोस्तों में शेयर और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा, ठीक है। चलिए, thank you so much, okay, bye bye.